आवश्यक सूचना, ये Journalism Sikhe यूट्यूब चैनल ही है, बस अब ये बदल गया है। Journalism Sikhe से DelhiTV हो गया है। उम्मीद करते हैं आपको ये नवाचार पसंद आ रहा होगा। Journalism Sikhe अब DelhiTV यूट्यूब चैनल का एक कार्यक्रम के तौर पर हिस्सा रहेगा। DelhiTV यूट्यूब चैनल पर Journalism Sikhe कार्यक्रम हर शनिवार रात आठ बजे आएगा। वहीं आपको बताते हुए हमें खुशी हो रही है कि अब आपके पसंदीदा यूट्यूब चैनल Journalism Sikhe की जगह ले चुके DelhiTV पर दो और कार्यक्रम जुड़ गए हैं। ये हैं उड़ती बातां विद Andaram Bishnoi और मरुधरारी खबरां। उड़ती बातां विद Andaram Bishnoi में आपको सप्ताह भर में आपके हित से जुड़ी सुर्खियां बटोरने वाली खबरें और उनके पीछे की कहानी देखने को मिलेगी। वहीं उड़ती बातां विद Andaram Bishnoi हर रविवार को रात आठ बजे देखने को मिलेगा। मरुधरारी खबरां एक राजस्थानी न्यूज़ बुलेटिन है जो आपको हर रोज आठ बजे सुनने को मिलेगा।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने पसंदीदा YouTube चैनल Journalism Sikhe पर स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आपका साथी Andaram Bishnoi. दोस्तों, आप में से कई सारे दोस्तों ने कमेंट करके पूछा था कि जर्नलिज्म की कॉलेज का एंट्रेंस एग्ज़ाम की तैयारी कैसे की जाती है, तो आज का वीडियो इसी टॉपिक पर है। अगर आपको पूरी जानकारी चाहिए तो इस वीडियो को आखिर तक देखना होगा। इस वीडियो पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ हैं पत्रकार सुनील शर्मा। का टॉपिक हमारा यह है कि कैसे पत्रकारिता कॉलेज के एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी की जाए। तो सुनील, बेसिक सवाल सबके मन में यही रहता है कि जर्नलिज्म का कोई भी अच्छा कॉलेज हो, टॉप कॉलेज, तो उसका एंट्रेंस एग्जाम होता है और सब में लगभग जो पेपर होता है वो एक जैसा ही होता है अमूमन। तो मोटे तौर पर उसके लिए स्टूडेंट के मन में थोड़ी सी झिझक सी रहती है, तो कैसे तैयारी करें, क्या अनुभव क्या रहा है आपके?
देखिए, जहाँ तक एंट्रेंस की बात है, एंट्रेंस के लिए आ, कोई अलग से तैयारी नहीं करनी पड़ती है।
हम्म।
बाकी जो जनरल जो अवेयरनेस के जो सवाल होते हैं एंट्रेंस में वो ज़्यादातर आते हैं।
हम्म। हम्म।
और अगर आपका रुझान न्यूज़ मीडिया में आने को लेकर के है, आप मीडिया के क्षेत्र में आना चाहते हैं, जाहिर सी बात है आपका इंटरेस्ट होता है न्यूज़ में।
हम्म। हाँ, मास कम्युनिकेशन वैसे काफ़ी बड़ा फील्ड है मास कम्युनिकेशन।
हाँ हाँ, और जब आप इसमें एंट्रेंस के लिए तैयारी करते हैं तो आपको जो कंटेम्प्रेरी जो दुनिया है उसमें क्या चल रहा है, मतलब वही चीज़ें जो कि आपके फील्ड से जो रिलेटेड होती हैं वो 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 सवाल पूछे जाते हैं और उसी तरह के का इंटरव्यू होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इंटरव्यू में जो बड़े बड़े जो कॉलेजेस हैं वो ये देखते हैं कि सामने वाला जो बंदा है या लड़का है लड़की जो भी है कितना सीरियस है जर्नलिज्म को लेकर के, कितना पैशनेट है।
हम्म।
और केवल पैशन से ही काम नहीं होता, आपको चीज़ें पढ़नी पड़ती है, कितना जागरूक भी है।
कि, कि, कैसे पढ़े, मतलब क्या पढ़ना चाहिए स्टूडेंट को? अगर मान लो किसी ने ट्वेल्थ पास किया है तो उसके क्या किस तरह से वो अपने आप को अपडेट रखे खबरों से?
देखो, आप न्यूज़पेपर पढ़िए, टेलीविज़न देखिए, करंट अफेयर्स जो हैं आप उनसे कनेक्टेड रहिए, आप वो पढ़ते रहिए।
हम्म।
सवाल सारे जो है वो वहीं से आते हैं।
हम्म।
स्पेशली अलग से कुछ तैयार करने की ज़रूरत नहीं होती।
अच्छा।
लेकिन एक बात है कि अगर आप सीरियस है जर्नलिज्म को लेकर के और अगर आप में न्यूज़ को लेकर के पैशन है, पैशनेट हैं आप, तो ऑब्वियस सी बात है जो चीज़ें आपको ज़रूरत होंगी वो आप रेगुलर लाइफ में कर रहे होंगे।
हम्म।
ओके, बस उसको थोड़ा सा थोड़ा सा और ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। जैसे अगर कोई लड़का या लड़की मीडिया में जाना चाहती है, ऑफ कोर्स वो टीवी देखती ही होंगी, न्यूज़ देखता ही होगा, अखबार पढ़ते ही होंगे।
हम्म।
आपको थोड़ा सिस्टमेटिक ढंग से चीज़ें करने की ज़रूरत है। आपको थोड़ा जागरूक हो करके चीज़ों को एक अलग नज़रिए से देखने की ज़रूरत है। जो करंट अफेयर्स को हल्का फुल्का याद करने की ज़रूरत है और एंट्रेंस में लगभग जितने बड़े इंस्टीट्यूट हैं उनके एंट्रेंस में यही सवाल आते हैं।
हम्म। हम्म।
तो अगर आप दो चार पाँच छः महीने के जो अखबार हैं आप कंटिन्यू पढ़ना शुरू करें, रोज़ के दो तीन अखबार पढ़ें, उसके एडिटोरियल्स पढ़ें, देश दुनिया में क्या चल रहा है, उसकी वो क्यों है, क्या है, समझ एक थोड़ी सी अगर विकसित हो हो रहा है यही मायने नहीं, नहीं रखता।
हम्म।
हम कोशिश करें कि उसके पर्दे के पीछे की जो पहलू
क्या कहानी है, वजह क्या है?
की जो कहानियाँ हैं, पीछे के जो पहलू हैं, उस पर अगर हम थोड़ा सा चिंतन मनन करने की कोशिश करें, कुछ ऐसे जो एडिटोरियल जो प्रोग्राम्स आते हैं, चाहे वो टीवी में हो चाहे जो अखबार में कुछ आर्टिकल्स हो, वो वो पढ़ करके समझने की कोशिश करें कि हाँ क्या चल रहा है, क्यों चल रहा है, इसके इम्प्लीकेशंस क्या हो सकते हैं, इसके फ़ायदे क्या होंगे, नुकसान क्या होंगे।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि जर्नलिज्म के लड़के के लिए इतना काफ़ी है।
इतना काफ़ी है।
हाँ।
तो बेसिक ये तो करंट अफेयर्स की बात हो गई, इसके अलावा और भी मेरे ख्याल से थोड़े बहुत इधर उधर से और भी टॉपिक्स है सब।
वो फिर आ, वो फिर वो वो एक्चुअली इंस्टीट्यूट या जो यूनिवर्सिटी है वो खुद तय करते हैं दरअसल।
हम्म। हम्म।
कई सारे कॉलेजेस हैं जिनमें कुछ गणित के, कुछ रीजनिंग के बेसिक सवाल होते हैं,
हम्म, हम्म। मेरे ख्याल से थोड़ा लैंग्वेज भी आता है हिंदी।
थोड़ा इंग्लिश है उसकी, मतलब वो ही चीज़ें नॉर्मल अवेयरनेस की चीज़ें होती हैं।
हम्म।
आपको उसके लिए अलग से कोई कोचिंग लेने की या तैयारी करने की ज़रूरत नहीं होती है।
हम्म।
आप अगर डे टू डे लाइफ में थोड़े जागरूक हैं, हम्म, अगर सपोज मैथ आ रही है, रीजनिंग आ रही है, अगर कुछ कुछ इंग्लिश के सवाल आ रहे हैं तो वो जनरल आ रहे हो, आप वन टू ट्वेल्थ ट्वेल्थ तक पढ़ते हैं, ऑफ कोर्स वो उसके लिए आपको ज़रूरत।
बेसिक आ रहे हैं, अगर आपने टेंथ तक अच्छे से पढ़ा होगा तो हाँ आप सो
बाकी मेन यही होता है कि आपको करंट अफेयर्स पर कितनी पकड़ है आपकी, देश दुनिया में जो चल रहा है, आ, जो चल रहा है वो ही नहीं, उसके पीछे की जो कहानियाँ हैं, उसके पीछे के जो पहलू हैं, आ, आप उनको
हम्म। हम्म। अच्छा, मेरे ख्याल से सुनील भाई इसमें यह भी होता होगा कि आर्टिकल्स लिखने के लिए भी दे दिए जा, जाते होंगे एग्ज़ाम के अंदर, तो अगर ऐसा ऐसा भी कुछ होता होगा?
नहीं नहीं नहीं, जितना मैंने जिस भी इंस्टीट्यूट के दिए हैं उसमें आपको देखिए, आप जर्नलिस्ट बनने जा रहे हो, हो नहीं, ठीक है, तो इंस्टीट्यूट को पता होता है कि जो लड़का या लड़की जो भी है, स्टूडेंट जब आते हैं वो जर्नलिस्ट एक्चुअली होते नहीं है, वो बनना चाहते हैं।
हम्म। अच्छा। हम्म। बनना चाहते हैं।
तो आर्टिकल आप बनने के बाद लिखते हो, और आप अगर पहले से लिखते हैं उसमें आर्टिकल के लिए आपको कोई वेद पढ़ने की ज़रूरत नहीं होती।
हम्म।
चीज़ है, आप किसी भी टॉपिक पर आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, आपने उसको लिखा। अभी तो Social Media का दौर है, लोग Facebook पे पोस्ट लिखते हैं, अगर आप सीरियस हैं, अगर आपने ढंग का लिखा है तो आर्टिकल Facebook पोस्ट लगभग सेम तो है।
हम्म, हम्म।
मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि आपने इंटरनेट पर आप सपोज कुछ कुछ लोग हैं, कुछ कुछ लड़के हैं जो ब्लॉग्स लिखते हैं, वो आर्टिकल ही है।
सेम। हम्म।
तो मेरा मतलब है कि ये जो चीज़ें होती हैं, अगर आप एक्टिव हैं फील्ड में, अगर आप इसके पहले भी आपके आर्टिकल्स पब्लिश हो चुके हैं, अगर आपका कोई यूट्यूब चैनल है, आप इस तरह की जो चीज़ें कर रहे हैं जो आपके फील्ड से रिलेटेड हैं, तो आप जब आप इंटरव्यू में जाते हैं तो आप उसको दिखाइए कि देखो हम ये चीज़ें करते हैं, मैंने आर्टिकल्स लिखा है, ये यहाँ पब्लिश हुआ है, मैंने मेरा यूट्यूब चैनल है, मैंने ये वीडियो बनाया है, मैं उस टेलीविज़न पर मैं इस इस प्रोग्राम में मेरा वीडियो शामिल किया गया।
हम्म। हम्म।
तो ये फिर आपके वहाँ पर प्लस पॉइंट होते हैं और कुछ नहीं।
और कुछ नहीं। अच्छा, और भी अ, कई सारे जहन में इनके सवाल होते हैं कि अ, क्या इंग्लिश आना जर्नलिस्ट के लिए बेहद ज़रूरी है क्या? ये बहुत ज़्यादा सवाल पूछा गया है सुनील भाई।
देखिए, आपको अगर आप इंडिया में काम कर रहे हैं, अगर आप किसी भी थर्ड वर्ल्ड कंट्री में काम कर रहे हैं, आपको लैंग्वेज पर पकड़ होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
आ, केवल इंग्लिश आपको इसलिए नहीं आनी चाहिए क्योंकि इंग्लिश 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 के लिए नहीं आनी चाहिए।
हम्म।
आपको इंग्लिश की ज़रूरत इसलिए पड़ती है क्योंकि जो खबरें होती हैं, जो वेस्टर्न जो मीडिया है, वो जो वेस्ट कंट्रीज है, वो सब वो सब इंग्लिश में फंक्शन करते हैं।
हम्म।
तो बहुत सी चीज़ें जो खबरें वहाँ से आती हैं वो सीधा इंग्लिश में आती हैं। वहाँ पे आपको कोई ट्रांसलेटर करने नहीं बैठा है कि वो इंग्लैंड की अगर कोई खबर है या इंग्लैंड की कोई एजेंसी है, अगर आपको आपको कोई खबर देगी तो आपको पहले भाई ये कहाँ से है वो हिंदी में ट्रांसलेट करके नहीं देगी, ठीक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो वो फिर आपको किसी उड़िया में या मलयालम में वो ट्रांसलेट करके नहीं देंगे। वो एज इट इज़ वो सपोज जो हमारे जो एजेंसीज होती हैं वहाँ पर वो इंग्लिश में ही वो वो फंक्शन होता है।
हम्म।
तो उन वो वहाँ से जब आप खबरें लेते हो तो ऑफकोर्स आपको उसका ट्रांसलेट करना पड़ता है। तो जाहिर सी बात है आपको इंग्लिश आनी ही चाहिए। और इंग्लिश जितनी जो बड़ी अच्छी जो किताबें हैं वो बहुत सारी किताबें हैं जो इंग्लिश में हैं। तो अगर आपको इंग्लिश नहीं आती है तो फिर आप कैसे पढ़ेंगे?
हम्म, हम्म।
तो
बिल्कुल, इंग्लिश मतलब आपकी अच्छी होना बेहद ज़रूरी है। अगर आपकी इंग्लिश अच्छी नहीं है तो इस पर भी मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, इंग्लिश सीखने के लिए सबसे अच्छी किताब है, उसका वीडियो मैं ऊपर आई बटन में दे दूंगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दे दूंगा। यदि आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो आप एक बार ज़रूर देख लीजिए। एक सवाल यह भी रहता है सुनील भाई कि हम हिंदी जर्नलिज्म में आना चाहते हैं तो फिर भी अगर इंग्लिश ठीक ठाक है तो मैं, मैंने अमूमन देखा है, महसूस भी किया है कि चलता है ऐसा।
देखो, अच्छी जगह अगर आप एक बड़े लेवल पे जाना चाहते हैं, नहीं चलता है, नहीं चल पाएगा। आपको लैंग्वेज पे पकड़ होना ही होगा, मतलब लैंग्वेज पे पकड़ आपको करनी ही पड़ेगी।
मतलब किसी एक लैंग्वेज अगर मान लो कोई जर्नलिस्ट हिंदी मीडियम का है, हिंदी क्षेत्र में काम कर रहा है, तो उसकी हिंदी पे तो बेसिक पकड़ हो, बेसिक क्या मतलब अच्छी पकड़ होनी ही चाहिए, और इंग्लिश ठीक ठाक हो तो चलता है वैसे।
देखो, अगर आप भारत में पैदा हुए हो और एक हिंदी भाषी क्षेत्र में पैदा हुए हो तो आपकी हिंदी तो होगी ही होगी, उसका तो कोई ऑप्शन है ही नहीं ना।
हम्म। हम्म।
आ, आपको आप जब आप जर्नलिज्म में होते हो, आपको ख़ासकर तौर पर इंडिया में जहाँ पे बहुत सारी लैंग्वेजेस बोली जाती हैं, जहाँ पे बहुत सारे कल्चर्स हैं, ठीक है, आपको इस इस ज़माने में आपको बाई लैंग्वेज होना ही पड़ेगा, आपके पास तो कोई ऑप्शन नहीं है, आपको आपको होना ही पड़ेगा।
हम्म। अच्छा। सुनील भाई, मैं इसको सवाल को बार बार इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि कई सारे ऐसे दर्शक भी हैं जो ये कहते हैं कि हम बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं लेकिन हमारी इंग्लिश उतनी अच्छी नहीं है, हम हिंदी मीडियम में फिर भी हम जर्नलिस्ट बनना चाहते हैं, क्या सलाह दोगे उनके लिए?
तो नहीं है तो हो जाएगी।
हो जाए, हाँ हाँ, यही यही कहता हूँ आपसे, इतना डरिए डरिए मत, इंग्लिश सीख सकते हैं, बेसिक।
इंग्लिश इंग्लिश ऐसा नहीं है कि हाँ हाँ, जब आप जब आप जर्नलिज्म सीख सकते हैं तो फिर इंग्लिश भी सीख सकते हैं।
हम्म सीख सकते हैं।
जो डॉक्टर होते हैं वो पैदा नहीं होते, वो डॉक्टरी सीखते हैं उसके बाद डॉक्टर बनते हैं।
हम्म।
जब वो एक इंजीनियर होता है वो इंजीनियरिंग सीखता है उसके बाद इंजीनियर बनता है। प्रधानमंत्री मोदी मतलब कोई भी हो, जब जो सीधा जन्म लेते ही नहीं बन जाते हैं, वो एक प्रोसेस के थ्रू होते हैं।
हम्म।
वो जब आप जर्नलिज्म सीख सकते हैं, जब आप एक मशीन बनाना या हवाई जहाज़ बनाना सीख सकते हैं तो फिर इंग्लिश भी सीख सकते हैं।
हम्म।
जब अंग्रेज हिंदी सीख सकते हैं तो हिंदी वाला भी अंग्रेजी सीख सकता है।
बिल्कुल।
हाँ।
तो बिल्कुल शुक्रिया सुनील, आपने ये अपनी बात साझा की। और दर्शकों, आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। तो मिलते हैं अगले हफ्ते एक नई वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। जाते जाते एक और बात बता देता हूं, यदि आपने Social Media पर अभी तक मुझे फॉलो नहीं किया है तो सारे लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो प्लीज़ एक बार ज़रूर चेक कीजिए। और आपको किसी भी तरह की मेरे से पत्रकारिता से संबंधित जानकारी चाहिए तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में तो कर ही सकते हो, इसके अलावा Social Media पर भी पर्सनल सवाल पूछ सकते हो।